The great ruler series के इस एपिसोड की शुरुआत लास्ट एपिसोड के एंड से होती है, जहां पर मूचन के साथ कुछ और लोगों ने इस कंपटीशन को एक्सेप्ट कर लिया था। वो सभी के सभी लोग पहुंच चुके होते हैं अलग अलग नॉर्थन हेवन स्पिरिचुअल एकेडमी के एरिनाज में, जहां पर हमें सबसे पहले फाइट दिखाई जाती है मुचैन की, जो कि असल में हो रही होती है एन रैन के साथ में, जिसको रोकने के लिए मुचैन सबसे पहले अपनी the great Buddha hand technique को यूज करता है, जिसको फोड़ने के लिए एन रैन भी अपने स्पीयर का ही यूज कर रही थी और वो बहुत ही आसानी के साथ में the great Buddha hand technique को भी डिस्ट्रॉय कर देती है। और वो ये कहती है कि तुमने जिस टेक्निक को यूज किया था वो तो काफी ताकतवर है, लेकिन तुम नहीं। जिससे कि फिर मुचेन कहने लगता है कि अब मुझे अपनी एक अलग ही टेक्निक को आजमाने दो, क्योंकि अब वो एनरन को हराने के लिए यूज करने लगता है अपनी स्पिरिचुअल फॉर्मेशन को। और जैसे ही यहाँ पर एनरन के सामने उसकी शील्ड्स ओपन होती है, वो ये कहने लगती है कि इस बंदे को देखकर ऐसा नहीं लगता कि ये कोई स्पिरिचुअल फॉर्मेशन मास्टर भी है, लेकिन जैसे ही वो उसके लेवल को मापती है तो उसको पता चल जाता है कि मुचेन कोई छोटा मोटा नहीं बल्कि एक लेवल टू का स्पिरिचुअल फॉर्मेशन मास्टर भी है। लेकिन फिर भी वो मुचेन को ऐसा करते हुए ये कहने लगती है कि तुम्हारा दुर्भाग्य बस इतना सा है कि चाहे कितना भी बड़ा स्पिरिचुअल फॉर्मेशन मास्टर क्यों ना हो, लेकिन उसको अपने फॉर्मेशन बनाने में समय लग ही जाता है। लेकिन तभी वो देखती है कि उसके बातें करते करते ही मुचेन ने अपनी ड्रैगन एलिमेंट फॉर्मेशन को कंप्लीट भी कर लिया था। जो चीज देखकर एनरन को अपनी आंखों पर यकीन नहीं होता कि आखिर इस बंदे ने इतने जल्दी फॉर्मेशन को कैसे बना लिया। और मुचेन की ये ड्रैगन एलिमेंट फॉर्मेशन वाकई में पहले से ज्यादा स्ट्रॉन्ग भी हो चुकी थी। इसीलिए एनरन कहती है कि यानी कि तुम हार्ट फॉर्मेशन में भी मास्टरी हासिल कर चुके हो। इसीलिए वो कहती है कि शायद इसी वजह से मुचेन इतना ज्यादा कॉन्फिडेंट था कि वो डिवाइन सोल लेवल के केवल मिडिल स्टेज में होते हुए भी उसको हरा सकता है। और उसको जैसे उसकी ये सच्चाई पता चलती है वो तुरंत ही तैयार हो जाती है अटैक का सामना करने के लिए, क्योंकि अब मुचेन यहाँ पर रुकने वालों में से नहीं था। और वो तुरंत ही प्रिपेयर करने लगता है अपनी ड्रैगन एलिमेंट फॉर्मेशन को अटैक करने के लिए, जिसको रोकने के लिए एनरेन तुरंत ही अपने हेवन लेवल की एक स्पिरिट शैटरिंग पाम टेक्निक को यूज करने लगती है। और ये टेक्निक उसकी हेवन लेवल की होने की वजह से वो मुचेन को एक बहुत ही तगड़ी टक्कर भी देने लगती है, जिसको संभालने में मुचेन की भी हालत खराब होने लगी थी, क्योंकि एन रैन तुरंत ही अपनी इस टेक्निक के प्रेशर को बढ़ाने भी लगती है। जो चीज देखकर वो खुद ही मुचेन से ये कहने लगती है कि अगर तुम वाकई में सोचते हो कि तुम केवल इतनी पावर की मदद से मेरे जैसे हेवन लेवल के फ्यूजन वाली बंदी को हरा सकते हो, तो बच्चे ये तुम्हारी सबसे बड़ी भूल है कि इसके लिए तुम्हें बनना पड़ेगा लेवल थ्री का स्पिरिचुअल फॉर्मेशन मास्टर। जो बात सुनकर मुचेन कहता है कि रुक जाओ जरा, थोड़ा सा सब्र करो, क्योंकि अभी तक उसने अपनी ड्रैगन एलिमेंट फॉर्मेशन की पूरी ताकत को तो यूज किया ही नहीं था। इसीलिए फिर जैसे ही मुचेन अपने ड्रैगन एलिमेंट फॉर्मेशन के प्रेशर को बढ़ाने लगता है तो एन रैन को तुरंत ही अपनी औकात पता चल जाती है कि उसकी यह टेक्निक मुचेन के सामने नहीं टिकेगी, क्योंकि जिस तरीके से लास्ट टाइम मुचेन ने अपनी सप्रेशन पावर को यूज किया था, वो एनरन की पाम टेक्निक को रोकने के लिए भी उसी सप्रेशन का ही यूज करता है, जिसने केवल एक ही धमाके में एनरन की टेक्निक को डिस्ट्रॉय कर दिया था। और ये चीज देखकर एनरन कहती है कि शायद मैंने तुम्हें कुछ ज्यादा ही अंडर एस्टिमेट कर दिया। इसीलिए फिर वो तुरंत ही अपने स्पीयर को बना लेती है एक थंडर स्पिनिंग स्पीयर, जिसको लेकर वो तुरंत ही निकल जाती है मुचेन की इस फॉर्मेशन का सामना करने के लिए, जिसके ऊपर वो काफी सारे अटैक्स को करते हुए उसको केवल एक ही स्लैश के अंदर काट कर रख देती है। जो चीज देखकर मूचेन भी हैरान हो जाता है कि एनरेन ने केवल एक ही झटके के अंदर उसकी इतनी ज्यादा ताकत ड्रैगन एलिमेंट फॉर्मेशन को ही डिस्ट्रॉय कर दिया। इसीलिए वो कहता है कि मानना पड़ेगा कि ये लड़की वाकई में फाइव ग्रेट अकेडमीज की असली स्टूडेंट बनने के लायक भी है। जिससे कि मूचेन उसकी मूव्स को देखकर काफी ज्यादा इंप्रेस भी हो रहा था और इस सारी की सारी फाइट को बाहर बैठे हुए सभी लोग भी लाइव टेलीकास्ट में देख रहे थे, क्योंकि मोलिंग और ईशु की तो अंदर जाने की भी हिम्मत नहीं हुई थी। तभी ईशु ये कहने लगती है कि मूचेन जरा अपनी थोड़ी सी हिम्मत को दिखाओ, मैं जानती हूँ कि तुम ऐसा कर सकते हो। तो मोलिंग उसको दिलासा देते हुए कहता है कि तुम चिंता मत करो ईशु, हमारा मुचेन वाकई में काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग भी है और वो भी ये उम्मीद कर रहा था कि मुचेन तुम्हें हमारी इज्जत को रखना होगा। लेकिन फिर तभी वो लोग वहाँ पर देखने लगते हैं लुओ ली की फाइट को, जो कि देखने में ऐसी लग रही थी जैसे कि वो बहुत ही जल्द अपने सीनियर को भी हराने वाली हो, क्योंकि जहाँ पर लुओ ली की फाइट अपने एक सीनियर के साथ में चल रही थी, वो काफी आसानी के साथ में उसके सभी के सभी अटैक्स को डॉज करते हुए उस पर अटैक करने के लिए जाने लगती है और वाकई में उसने उसको हरा भी दिया था। और फिर वो कहती है कि सीनियर मुझे आपके साथ में फाइट करते हुए काफी अच्छा लगा। लुओली को देखकर सभी लोग एकदम ही शौक हो जाते हैं क्योंकि उसने इस फाइट को बहुत ही जल्द जीत लिया था। इसी वजह से सभी लोग इस बारे में बात करने लगते हैं कि ये लड़की सच में रेपुटेशन रखती है स्पिरिचुअल लैंड की लॉर्ड कहलाने की, इसीलिए सभी के सभी लोग उसको चीयर करने लगते हैं कि लुओली तुमने बहुत ही अच्छा काम किया और तुमने अपनी इज्जत को रख लिया लॉर्ड लुओली कहलाने का। जिसके बाद फिर हम लोग एक दूसरे एरिना में फाइट करता हुआ देखते हैं चूकी को, जो कि एक सीनियर स्टूडेंट के साथ में फाइट कर रहा था। लेकिन देखकर ऐसा लगता है जैसे कि चूकी सीनियर से जीत नहीं पाएगा और साथ ही साथ किंगलिंग की भी हालत कुछ ऐसी ही नजर आ रही थी, क्योंकि ना तो वो अपने सीनियर के ऊपर कोई अटैक कर पाती है और ना ही वो उसके अटैक से खुद को बचा पा रही थी, जिससे कि ईशु को अपने सिस्टर की काफी ज्यादा चिंता भी होने लगती है। और बाकी के लोग भी इसी बारे में ही बात कर रहे थे कि शायद ये दोनों इस फाइट को जीत नहीं पाएंगे, क्योंकि वैसे भी जो उन लोगों के साथ में सीनियर फाइट कर रहे थे उनमें से कोई भी सोल डिवाइन लेवल के लेट स्टेज से कम नहीं था। इसीलिए वो लोग ये कहने लगते हैं कि शायद अभी तक केवल लुओली ही है जो कि इस मैच को जीत पाई है, क्योंकि तभी वो फिर तुरंत ही अपने एरिना से भी वापस आ जाती है, जिससे कि सभी लोगों को पूरी तरीके से यकीन हो जाता है कि हाँ अब लुओली इस मैच को जीत चुकी है। और लुओली की ब्यूटीनेस और उसकी ताकत को देखकर सभी लोग उसको चीयर भी करने लगते हैं। जहाँ पर फिर तभी लुओली देखने लगती है मूचन की फाइट को, क्योंकि भले ही वो अपने सीनियर एंड्रेन को बराबरी की टक्कर दे रहा था, लेकिन उसके जीतने के चांसेस भी अभी नजर नहीं आ रहे थे। इसीलिए फिर लुओली को मूचन की भी काफी ज्यादा चिंता भी होने लगती है। जहाँ पर फिर तभी हम मूचन को देखते हैं जिसकी ग्रेट बुद्धा टेक्निक भी डिसअपियर हो चुकी थी और एनएन पूरी तरीके से तैयार होती है अपने स्पीयर से अटैक करने के लिए। इसीलिए फिर वो मूचन से कहने लगती है कि क्या तुम केवल इतना ही कर सकते हो, इसलिए मेरे ख्याल से अब इस फाइट को खत्म भी कर देना चाहिए। जिसके लिए फिर वो तुरंत ही अपने स्पीयर को प्रिपेयर करती है और अटैक करने लगती है, जिसका मुकाबला मुचेन अपने डैगर की मदद से कर रहा था, लेकिन एरन के पास में उसके स्पीयर का साइज़ बड़ा होने का काफी ज्यादा एडवांटेज था, जिससे कि उसके अटैक्स का इम्पैक्ट मुचेन के ऊपर बहुत ही ज्यादा ताकत के साथ में पड़ रहा था। मुचेन भी अब इस बात को समझ जाता है कि वो इस तरीके से कभी भी उससे जीत नहीं पाएगा, इसीलिए फिर तभी एनरैन मुचेन से ये कहने लगती है कि मेरी बात मानो और तुम्हें अब हार को एक्सेप्ट कर लेना चाहिए। लेकिन अब तभी मुचेन जियो से ये कहने लगता है कि अब मुझे हमारे बीच में बनाए गए ब्लड कनेक्शन की पावर को यूज करने की जरूरत है, जिसके लिए जियो को तुरंत ही रेडी भी हो जाती है। जियो को उससे कहती है कि तुम जो चाहे वो कर सकते हो, लेकिन जब तक उसको अपने पावर्स को एक्टिवेट करने में थोड़ा सा समय लग रहा था, तब तक के लिए मुचेन को अपनी ही पावर्स की मदद से एनरन को संभालना पड़ेगा। और फिर तभी हम देखते हैं जियो यूको को, जो कि मुचेन को अपनी पावर्स देने के लिए अपने द्वारा बनाए गए ब्लड कनेक्शन का यूज करने लगती है। और अब इस बार मुचेन के पास में न सिर्फ जियो यूको की पावर्स जाएंगे, बल्कि वो इसके साथ ही साथ जियो यूको के मार्शल सोल को भी यूज कर पाएगा, जिससे कि मुचेन के पावर्स पहले की तुलना में कई गुना ज्यादा बढ़ जाएंगे। और जियो यूको अपनी पावर्स के साथ साथ अपने मार्शल सोल को तुरंत ही मुचेन की सोल बॉडी के अंदर ट्रांसफर कर देती है, जिससे कि मुचेन इन पावर्स को अपने फिजिकल बॉडी के अंदर भी यूज कर सकता था। और जैसे ही ये पावर्स मुचेन की सोल बॉडी के साथ में कंबाइन हो जाती हैं, मुचेन तुरंत ही इनको फील कर सकता था एनरन के साथ में फाइट करते हुए, क्योंकि जैसे ही एनरन काफी ज्यादा स्पीड के साथ में मुचेन के ऊपर अटैक करती है, तो मुचेन बहुत ही आसानी के साथ में उसके इन अटैक्स को डॉज भी कर दिया था। जो चीज देखकर एनरन खुद भी शॉक हो जाती है कि आखिर इस लड़के ने ऐसा कैसे कर दिया, इसकी स्पीड अचानक से इतनी ज्यादा क्यों बढ़ गई है, जिससे कि वो तुरंत ही अपने स्पीयर को बहुत ही तेजी के साथ में हिट करती है मुचेन की तरफ। लेकिन मुचेन ने तो उसको भी डॉज कर दिया था। और फिर मुचेन फाइट के लिए तैयार होते हुए उससे कहता है कि सीनियर अब थोड़े से केयरफुल रहना क्योंकि मैं आ रहा हूँ। एनरन कहती है कि बच्चे मुझे तुम्हारी पावर्स का जरा सा भी डर नहीं है, क्योंकि अब दोबारा से उन दोनों के ही बीच में काफी शानदार कॉम्बैट शुरू हो जाता है, जहाँ पर मुचेन अभी भी यूज तो कर रहा था अपने डैगर को, लेकिन उसकी स्पीड और ताकत दोनों ही पहुंच चुकी होती है हेवन लेवल के फ्यूजन पर, जिससे कि वो बहुत ही आसानी के साथ में एनरन जैसे कैरेक्टर को भी धकेलने लगता है। और ये चीज देखकर एनरन बहुत ही ज्यादा शॉक हो चुकी थी। वो कहने लगती है कि मुझे समझ नहीं आ रहा कि आखिर इस लड़के की ताकत अचानक से कैसे बढ़ गई, अब तो मैं भी इसका मुकाबला नहीं कर पा रही हूँ। जिससे कि फिर वो तुरंत ही यूज करती है अपनी स्पिरिट शैटरिंग पाम को, और जैसे ये टेक्निक मुचेन से हिट होने को जा रही थी तो फिर मुचेन यहाँ पर यूज करता है जियो यूको की स्पिरिचुअल एनर्जी को, और इस फ्लेम की पावर इतनी ज्यादा स्ट्रॉन्ग होती है, इसने बहुत ही आसानी के साथ में उसके शैटरिंग पाम को ही डिस्ट्रॉय कर दिया था। एरन कहती है कि आखिर ये किस तरीके की फायर थी जिसने मेरी शैटरिंग पाम जैसी टेक्निक को ही डिस्ट्रॉय कर दिया। जिसके बाद फिर मुचेन तुरंत ही बढ़ने लगता है एनरन की तरफ, जिससे कि एनरन को तक पीछे हटना पड़ता है। वही कहने लगती है कि शायद अब मुझे इस फाइट के लिए थोड़ा सा सीरियस भी होना पड़ेगा। इसके लिए फिर एनरन यहाँ पर यूज करने लगती है अपने मार्शल सोल को, जो कि काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग स्पिरिचुअल बीस्ट की स्पिरिट है। और तभी मुचेन भी उस पर जैसे ही अटैक करने को जा रहा था तो फिर तभी उसके सामने आ जाता है गोल्डन ईगल, जो कि मुचेन की तरफ उस पर अटैक करके उसको पीछे भी धकेल देता है। मुचेन कहता है कि मैं इसको जानता हूँ, ये तो एक गोल्डन ईगल है बीमिंग का, जो कि इस दुनिया में पाए जाने वाले बीस्ट के बीच में 65 की रैंकिंग को रखता है, जिसकी वजह से ये उन बीस्ट से भी ज्यादा ताकतवर है जिनका शिकार पिछली बार मूचेन ने किया था। एनरन ये कहने लगती है कि तुमने मुझे मजबूर कर दिया है मेरे गोल्डन ईगल को लाने के लिए, और अगर इसकी वजह से अब मैं तुम्हें हरा दूं तो तुम्हें प्राउड फील भी करना चाहिए। लेकिन मूचेन उससे कहता है कि शायद सीनियर मुझे ऐसा नहीं लगता, क्योंकि यहाँ पर इस फाइट में मैं आपसे हारने के मूड में तो बिल्कुल भी नहीं हूँ। एनरन कहती है कि ठीक है, अब तुम मुझे बताओ कि आखिर तुम्हारे पास में ऐसा कौन सा दाव है, क्योंकि अब उसने तुरंत ही अपने गोल्डन ईगल को अटैक कर दिया था मूचेन के ऊपर। कि प्रेशर को तो मूचेन अकेले ही अपनी पावर्स की मदद से रोक रहा था। बाहर खड़े हुए सभी के सभी लोग इस फाइट को देख रहे थे और उनमें से किसी को भी अपनी आंखों पर यकीन नहीं होता कि मूचेन एक गोल्डन ईगल की ताकत का सामना अकेले कर रहा है, क्योंकि सभी लोगों को ये पता था कि वो अभी केवल डिवाइन सोल लेवल के मिडिल स्टेज में ही है। मूचेन ये सोच रहा था कि ये गोल्डन ईगल तो सच में बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग है, लेकिन फिर भी उसके पास में ताकत है इस ईगल को हराने की, जिसके लिए फिर वो तुरंत ही इस ईगल को रोकते हुए जियो की मार्शल सोल को बाहर निकाल लेता है, जिसने केवल एक ही झटके में इस गोल्डन ईगल को पीछे धकेल दिया था। एनरन कहने लगती है कि अब आकर ये किस तरीके का स्पिरिचुअल बीस्ट है, क्योंकि इसके अंदर तो गोल्डन ईगल जैसे बीस्ट को भी हराने की ताकत है। इसीलिए वो समझ जाती है कि ये बंदा कोई मामूली लड़का नहीं है। जिसके बाद फिर वो तुरंत ही दोबारा से प्रिपेयर करने लगती है अपने ईगल को, ताकि वो मूचन के ऊपर अपने आइस अटैक्स को कर सके। मूचन भी कहता है कि आ जाओ, मैं तुम्हें इसके मजे करा देता हूँ। जिसके बाद फिर ये दोनों के दोनों स्पिरिचुअल बीस्ट एक दूसरे के साथ में टकराने के लिए जाने लगे थे और ये नजारा इतना ज्यादा शानदार होता है कि सभी लोगों की आंखें खुली की खुली रह गई थी और इन दोनों ही स्पिरिचुअल बीस्ट की पावर क्लैशिंग को देखकर सभी लोगों की आंखें खुली की खुली रह जाती हैं, क्योंकि मूचन के पास में जीव युगों की पावर्स होने की वजह से वो अपनी ताकत को और भी ज्यादा प्रेशर बढ़ा देता है कि उसने एक ही झटके में गोल्डन ईगल को खत्म करने के साथ साथ यहाँ पर एनरन को भी नीचे जाने पर मजबूर कर दिया था। एनरन ये देखती है कि उसका ये आइस स्पिरिट गोल्डन ईगल अब पत्थर में बदलकर एक ही झटके में खत्म भी हो जाता है, जिसका मतलब यही था कि अब फाइनली मूचन ने हरा दिया है एनरन को। अब वो ये देखती है कि मूचन की ये मार्शल सोल वापस से उसी के पास में जा चुकी है। बाहर खड़े हुए सभी के सभी लोग ये देखते ही रह जाते हैं कि मूचन ने एक हेवन लेवल के फ्यूजन की पावर को रखने वाले बंदी को हरा दिया। ईशु तो चलते हुए मूचन को चीयर करने लगती है कि फाइनली भाई तुम जीत गए। लुओली भी मूचन के लिए काफी ज्यादा खुश हो जाती है कि आखिरकार उसने कर दिखाया। मूचन के सभी के सभी दोस्त भी उसकी तारीफें करने लगते हैं, जो कि कहता है कि मुझे भी इसके साथ में लड़कर अपनी ताकत को आजमाना है। जहाँ पर फिर तभी वो दोनों के दोनों एरिना से भी बाहर आ जाते हैं, जिससे कि सभी को यकीन हो जाता है कि मुचन ने फाइनली एन रेन को हरा दिया। तभी एन रेन कहती है कि मुझे तुम्हारे साथ में फाइट करके काफी अच्छा लगा और साथ ही साथ वो मुचन को उसका स्पिरिट वैल्यू रिवॉर्ड भी दे देती है, जिससे कि मुचन की स्पिरिट वैल्यू बढ़कर हो चुकी होती है सिक्स थाउजेंड वन हंड्रेड, जिससे वो काफी खुश होता है और एन रेन का शुक्रिया अदा भी करता है। वो लुओली को दिखाता है कि देखो मैं जीत गया। वो भी कहती है कि हाँ मैं भी जीत गई हूँ। तभी एनरन कहती है कि ठीक है, अब ये कंपटीशन खत्म हो चुका है, अब मैं तुम लोगों को यहाँ से ले जाऊंगी तुम लोगों की मंजिल की तरफ, जो कि इन सभी का सपना है नॉर्दर्न हेवन स्पिरिचुअल एकेडमी में जाने का। जिसके बाद फिर वो आगे बढ़ते हुए सभी लोगों को अपने पीछे भी बुलाती है, जिससे कि बाकी के लोग तुरंत ही उसके पीछे चलना भी शुरू कर देते हैं। और जैसे ही ये लोग नॉर्दर्न हेवन स्पिरिचुअल एकेडमी के अंदर एंटर करते हैं फिर उन लोगों को एक बहुत ही खूबसूरत नज़ारा दिखाई देता है जो कि उन्होंने आज तक नहीं देखा था, जहाँ पर इन लोगों का मार्गदर्शन कर रही थी एन रैन।
तो ईशु
तो यहाँ की खूबसूरती में ही खो जाती है कि ये अकेडमी कितनी ज्यादा अच्छी है। और जैसे ही हमें नॉर्थन हेवन स्पिरिचुअल एकेडमी का एक फुल व्यू दिखाया जाता है, उन लोगों के साथ साथ मुझे भी ये बहुत ही ज्यादा अच्छा भी लगा है।
तो
आप लोगों को ये अकेडमी कैसी लगी मुझे comment में जरूर से बताना। तभी एन रैन ये कहती है कि तुम सभी लोगों का स्वागत है हमारी इस नॉर्थन हेवन स्पिरिचुअल अकेडमी में, इसीलिए अब चलो क्योंकि तुम लोगों की आज से एक नई जिंदगी शुरू होगी।
होगी।
लोली से कहता है कि फाइनली हम लोगों ने वो करके दिखा दिया जो कि हमने सोचा था।
और
इसी के साथ में यह अमेजिंग एपिसोड भी यहीं पर ही खत्म हो जाता है। अब इसके आने वाले सभी के सभी एपिसोड्स हमेशा ही टाइम पर अपलोड किए जाएंगे।
और।